नमस्कार ईएनटी समाधान में आप सभी को फिर से हार्दिक स्वागत है। मैं हूँ doctor Jego Ori from Arunachal Pradesh, India. आज हम बात करेंगे लीच जो है गले में जब चले जाएँगे, यानी कि विंड पाइप में जब जाएँगे, हम किस तरह से उसको डायग्नोस करेंगे और किस तरह से उसको निकलेंगे। ये जो पेशेंट जो है जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं वो बहुत इंटरेस्टिंग केस है। ये rarest of the rare case हो सकता है हमारा ईएनटी प्रैक्टिस में। ये पेशेंट आए थे मेडिसिन डिपार्टमेंट में, डिस्ट्रिक्ट का पेशेंट है। उनको कंप्लेन था कि जब भी वो कॉफ होता है, कॉफ के बाद ब्लड निकलता है और सांस लेने में दिक्कत होता है, जिसका कारण से मेडिसिन स्पेशलिस्ट ने उनको टेस्ट वगैरह लिखा है, चेस्ट एक्सरे वगैरह और कुछ कुछ मेडिसिन लिखा है। उसके बाद वो अपने घर डिस्ट्रिक्ट चले गए। तो उधर मेडिसिन खाने के बाद फिर रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम होता है, उनको कॉफ होता है तो ब्लड निकलता है, फिर वो आ गया। उसके बाद उनको फिर टेस्ट करता है, इवन सीटी स्कैन भी किया है चेस्ट का, उसमें भी कुछ नहीं मिला, लेकिन उनका कंप्लेन था कि ब्लड, फ्रेश ब्लड निकलता है जब भी वो कॉफ करता है। ऐसा करके उनको टू मंथ्स तक वो घूमता रहा। तो लास्ट में उनको मेडिसिन स्पेशलिस्ट ने हायर सेंटर में रेफर कर दिया है। तो जब वो रेफर किया है तो नेक्स्ट मॉर्निंग उनको जाना था, प्लानिंग कर रहा था, तो सडनली उनको अर्ली मॉर्निंग कुछ यहाँ पे गले में कुछ मूवमेंट फील हुआ, कुछ क्रॉलिंग करते हुए यहाँ मुंह पे आते हुए उनको फील हुआ। तो सडनली उन्होंने अपना मिरर लेके देखा, टांग को निकल के मिरर में देखा है तो ब्लैकिश वो जो लीच जो है ऐसे करके निकल रहा था। तो उनको श्योर हो गया कि यहाँ पे लीच है। तो मेरे पास आया, तो हमने उसको एंडोस्कोप डाल के देखा। एंडोस्कोप डाल के देखा है तो वो लीच जो है लेरिंग्स में था, यानी कि विंड पाइप में जहाँ से लोग सांस लेते हैं वही में था। तो हमने उसको पकड़ने के लिए कोशिश किया लेकिन नहीं सका, अंदर चले गए। तो बाद में मैंने एनेस्थीसिया स्प्रे किया। स्प्रे करने के बाद वो फिर बेहोश टाइप हो गया, वो जो लीच जो है मूवमेंट नहीं हुआ, इसका कारण से हमने फिर दिखाई नहीं दिया। तो मैंने उनको पेशेंट को जाने दिया। जाने के बाद फिर उनको बोला जब नेक्स्ट मॉर्निंग आने के लिए। जब नेक्स्ट मॉर्निंग जब वो आया तो हमने कुछ एनेस्थीसिया कुछ भी नहीं दिया, हमने डायरेक्टली एंडोस्कोप डाल के उसको वेट करके थोड़ा सा वेट करना पड़ा, वेट, वेट करना पड़ा। उसके बाद जब वो निकला तो मैंने उसको कैच कर लिया। तो इस तरह से हमने निकला है। और ये लाइफ थ्रेटनिंग हो सकता है अगर उसको लेरिंजल स्पाज्म वगैरह हो गया निकालने का टाइम में, वो स्पॉट डेड भी हो सकता है। तो इस तरह से वो कॉम्प्लिकेशन क्रिएट कर सकता है ये लीच जो है।
ये जो आप देख रहे हैं वो है लीच जो काले वाले हैं, और ये जो लेरिंग्स में है, लंग्स जहाँ पे लोग सांस लेते हैं, वोकल कॉर्ड आप देख सकते हैं।
I am waiting for the leech to come out. मैंने एनेस्थीसिया नहीं दिया गया है क्योंकि एनेस्थीसिया देने से वो लीच भी अंदर में चले जाते हैं और वो खुद एनेस्थेसाइज हो जाता है, इसलिए मैंने कुछ नहीं दिया। ओपीडी में उनका जीवा को पकड़ के रखा है जो पेशेंट का, अभी तक अच्छी तरह से नहीं निकल रही है। अब निकल गया, पकड़ लिया मैंने, ये रहा, और जिंदा है और बहुत बड़ा हो गया है क्योंकि दो महीना वो अंदर थे। इस तरह से अगर हम निकलेंगे तो कभी-कभी लेरिंजल स्पाज्म हो सकता है और पेशेंट इमरजेंसी डेथ भी हो सकता है, स्पॉट डेथ भी हो सकता है। लेकिन फिर भी हमने कोशिश किया है विदाउट एनेस्थीसिया। ये है, आप देख सकते हैं, हम इस तरह निकाल सकता है।
सो फ्रेंड्स, लीच जो है गले में भी आ सकता है, यानी कि विंड पाइप में भी आके आपको कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट कर सकता है। इसलिए आप जब जंगल जाएंगे बी केयरफुल। पिकनिक में या फिर कोई हाइकिंग वगैरह जाते हैं तो डायरेक्टली स्ट्रीम से पानी नहीं पीना है। और आपको जब भी कफ होता है और कुछ ब्लड निकलता है लेकिन टेस्ट वगैरह में कुछ नहीं मिला और आप जंगल गया है तो आप लीच को भी कंसिडर करना है। So friends, if you like our video you can subscribe to our channel, please press subscribe button ताकि आपको इस तरह से वीडियो मिलते रहे। Till our next video on ENT education, stay safe. जय हिंद, जय भारत। Thank you.